नमस्ते बच्चों, आज हम एक खेल खेलेंगे। मैं आपको दो तस्वीरे दिखाऊंगी और फिर दो सुराग बताऊंगी। आपको सुरागों को सुनना है और उन दो तस्वीरों में से सही वस्तु को पहचान कर उसका नाम अपनी कौपी में लिखना है। क्या आप तयार है? ये रहा पहला सवाल, ये पीला और लंबा है। बताईए इन में से कौन सी वस्तु है? बिल्कुल सही, केला। दूसरा सवाल, ये उड़ सकता है और हम इसमें यात्रा भी कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक, हवाई जहाज आगे बढ़ते हैं। ये लंबी है और इसमें से मधुर आवाज निकलती है। बिल्कुल ठीक, बासुरी। अगला सवाल, ये गोल है और इसमें हवा भर सकते हैं। बिल्कुल ठीक, गुबारा। ये लंबी है और इस से लिख सकते हैं। बिल्कुल सही, कलम। ये चमकीली है और इस से दर्वाजा खुलता है। जी हाँ, चाबी। ये गोल है और समय दिखाती है। ये घड़ी है। इसे हम पी सकते हैं और ये मीठा होता है। बिल्कुल ठीक, शर्बत। ये कपड़े से बनता है और इसे हम नहाने के बाद इस्तमाल करते हैं। जी हाँ, तॉलिया। ये गोल है और रोश्नी देता है। ये सूरच है। बच्चों, क्या आपको ये खेल खेलने में मज़ा आया। आपने कितने सही जवाब दिये। क्या आप इन वस्तूों के नाम बोल पाए। बच्चों, अब आपकी बारी है। क्या आप इस वस्तू को पहचान सकते हैं। इस पर हम खाना बनाते हैं। ये रसोई में पाई जाती है। ये खेल अपने दोस्तों और परिवार के साथ खेलें। और अपने उत्तर उनके साथ साजह करें। बच्चों, इस वीडियो में हमने सुनकर वस्तू को पहचान न सीखा। प्राइद करें। फ्राइद करें। इस नसे बढ़ने साथ इस वीडियो आपने सुनकर वस्तू करें। इस वीडियो आपने साथ झाल झाल